हेई दोस्तो इस वीडियो पर मैं आपको बताने जा रहा हूँ 10 most important things जो आपको वाटप्रेस निश्लो करने के वाद करना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप यह steps नहीं करते हैं तो हो सकता है कि future में आपकी website पर बहुत सारे problem आपको face हो और यह भी हो सकता है कि आपकी website कभी google मे ranking नहीं होगी आप चाहिए जितने भी आर्टिकल लिख लिए वह सारे best mobile responsive theme मिल जाता है और इनकी price भी बहुत ही हाई है अगर आप फिर भी अपने website को response बनाना चाते है तो बहुत सारे wordpress theme है जो आपको free में mobile responsive का feature देती है अगर मैं free theme की बात करूं तो सबसे पहले आपको login क dashboard पर इसके लिए आपको लिखना पड़ेका आपकी website का नाम और उसके बाद लिखना पड़ेका slash देखे WP admin अभी आप simply search कर लेजे तो आप directly पहुंच जाएंगे wordpress के login के dashboard पर यहाँ पर आपको देना पड़ेगा अपनी username और password जो भी अपने installation के time दिया था और simply login कर लेजी login करने के बाद आपको जाना पड़ेगा appearance पर जाके आपको क्लिक करना है theme पर add new पर क्लिक करना है उसके बाद आपको एक theme का नाम search करना है color mug और भी बहुत सारे theme जो आप use कर सेते हैं जिसकी vmug, heatmag तो simply मैं इस theme को install कर लूँगा install करने के बाद आप simply theme के active कर लिजी और अपने website को refresh कर लिजी आप देखते कि मेरे website में theme चेंज हो चुका है अभी आपको अपने website पर important pages बनाना परेगा तो इसके लिए आपको जाना परेगा pages पर या क्लिक कर लिजी add new यहापर आपको about as contact as privacy policy जिसे pages को बनाना परेगा pages बन करूंगा create menu पर उसके बाद आपको नीचे आना है और आके primary पर टिक करके फिर से save कर देना है अगर मैं अपने website पर जाके page को refresh करते हूं तो आप देख सकते हैं कि मैंने जो भी menu बनाया था वो यहापर update हो जुका है अगर मैं अपनी website पर contact page पर click करता हूं तो आप देख सेक करते हैं सबसे उपर एक plugin है जिसका नाम है contact forum 7 तो simply इसको install कर लिजिए install करने के बाद इस plugin को आप एक्टिव कर लिजिए अभी आपको जाना पर रहेगा इस plugin की setting पर setting पर जाते हैं यह आपको एक code मिलेगा तो simply code को copy कर लिजिए code को copy करके आप आजाए अपनी pages पर pages पर आक पर है कि हमारी contact page बनके ready है तो अभी आपको set करना पड़ेगा privacy policy page तो मैं Google में जाके privacy policy generator सच करूंगा यहापर आपको बहुत सारी website मिल जाएगा आपको कोई भी एक website select करना है तो उसके बाद आपको यहाप क्लिक करना पड़ेगा individual पर और आपकी country का नाम देजी अपने state का नाम देजी यहाप पर मैं अपने website का URL कोपी कर लाता हूं और यहाप पर आपके पेस्ट कर देता हूं फिर आपको देना पड़ेगा आपके website का नाम और यहाप बहुत साथी option है तो आप यहाप पर कर सकते हैं फिर से आप क्लिक करेंगे next step पर उसके बाद आपको देना पर आपने privacy policy page को edit यहाप पर अगर पहले से कुछ लिखा है तो आप उसे remove कर लिजी उसके बाद आप क्लिक कीज़े टेक्स पर और फिर आपने जो भी copy का उससे पेस्ट कर दीजी पेस्ट करके simply आप update कर दीजी अगर आप अभी हमारी website पर जाते हैं और जाके privacy policy page पर क्लिक करत तो simply आप उसे क्लिक कर लिजी आप simply हपर सिलिक कर लिजी पोस्ट अप्डेट कर दीजी फिर आपको आना है general पर यह पर आके आप अपनी website का नाम फिर से customize कर सकते हैं और नीचे tagline दे सकते हैं तो अभी मैंने यहापर मेरी website के जो भी टैडल चेंज किया था आप आप देख लिजी अगर पोपलर पर आप जाते हैं तो आप देख सेकते हैं कि आपर सेकेंड नंबर पी है यॉस्ट एसी यो तो इससे आप सिंप्ली इंस्टल कर लिजी इसलो करने के बादे से एक्टिव कर दीजी यहाप इसके अंदर बहुत सारी कस्टोमाजेशन होता है जो कि अग अगर्ण को इस्ट आतर अगरें आपकी वर्पसेट पर सफैम मीन कामेंट्स से बचारती है आपको यह आपको यह अपको जो मोट्र आपको वीडियो को लाइक केज अपने दोस्तों को शेर किजे और अगर आपको ब्लॉगिन के लेटेट और भी कुछ जाना है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए